Welcome to the origin series of Marvel and DC characters, जहां पे मैं हर रोज एक कैरेक्टर की ओरिजिन स्टोरी शेयर करता हूं। एंड आज मैं शेयर करने जा रहा हूं ओरिजिन स्टोरी ऑफ tombstone, जिसकी रिक्वेस्ट मुझे करी है मेरे एक नहीं बल्कि दो सब्सक्राइबर्स ने, जो कि है अलामगिर आलिफ एंड फैजल काजमी। सो अगर आप भी अपने किसी फेवरेट कैरेक्टर की ओरिजिन स्टोरी जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करना कमेंट सेक्शन में, एंड मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी जल्दी इस पर वीडियो ला पाऊं। So be sure to comment below and now without wasting any moment let's begin the video. Tombstone की फर्स्ट अपीयरेंस हुई थी the comic web of Spiderman issue 36 में मार्च 1988 को। तो टॉमस्टोन का रियल नेम है लोनी लिंकन और उसे एक रेयर स्किन डिसऑर्डर की बीमारी थी, जिस कारण उसकी स्किन कलर पूरी तरह से व्हाइट थी, जिस कारण कॉलेज में उसे सब लोग टॉमस्टोन बुलाते थे। और टॉमस्टोन कॉलेज में सबको बुली करता था, जिस कारण रॉबी नाम का एक स्टूडेंट टॉमस्टोन पे एक आर्टिकल लिखता है और जब उस आर्टिकल के बारे में टॉमस्टोन को पता चलता है तो वो रॉबी को पकड़कर धमकाता है एंड उसे पीट देता है, जिस कारण डर के मारे रॉबी अपना आर्टिकल वापस ले लेता है। एंड लेटर स्टोरी शिफ्ट होती है सात साल बाद, जब रॉबी एक प्रेस रिपोर्टर बन जाता है और उसे एक रिसेंटली हुए मर्डर का एक विटनेस कॉल करता है, जिसको मिलने रॉबी उसी वक्त भाग कर जाता है और वहां पहुंचकर वो देखता है कि वो विटनेस टॉमस्टोन के हाथों मारा जा चुका है, जिसे देखकर घबरा कर रॉबी वहां से बाहर भागता है अपनी जान बचाकर। एंड अभी ऑफिस में जाकर वो सोचता है कि टॉमस्टोन अभी एक क्रिमिनल बन चुका है और इतने में रॉबी को टॉमस्टोन का मुंह बंद रखने के लिए एक धमकी भरा कॉल आता है। एंड then story shift होती है 20 साल आगे, जब रॉबी न्यूयॉर्क आकर डेली ब्यूगल में चीफ एडिटर बन जाता है एंड इसके साथ पीटर का काफी अच्छा दोस्त भी। बट एक दिन वो हैरान रह जाता है जब वो टॉमस्टोन को न्यूयॉर्क में देखता है और उसे पता चलता है कि वो अभी kingpin के लिए काम करता है। सो रॉबी टॉमस्टोन को फॉलो करता है, बट टॉमस्टोन उसे पकड़ लेता है और उससे दूर रहने की धमकी देता है। फिर काफी रिसर्च के बाद रॉबी को पता चलता है कि टॉमस्टोन बहुत सारे क्राइम कर चुका है, तो वो उन सब का रिकॉर्ड ढूंढता है विद एविडेंस एंड उसका एक टेप रिकॉर्ड करता है, जिसके बारे में वो सिर्फ अपने ट्रस्टेबल पर्सन को ही कॉल करके बताता है, जो कि था पीटर पार्कर। और जब पीटर पार्कर स्पाइडरमैन बनकर वहां आता है तो वो देखता है कि रॉबी वहां पर नहीं है, तो स्पाइडरमैन रॉबी को ढूंढने निकल पड़ता है। और इधर रॉबी टॉमस्टोन को अरेस्ट करने आया था, बट टॉमस्टोन उस पर अटैक कर देता है और रॉबी को टाइटली स्क्वीज कर कर उसकी बैकबोन तोड़ देता है। एंड स्पाइडरमैन उसे ढूंढकर हॉस्पिटल लेकर जाता है, बट टॉमस्टोन वहां पे भी आ जाता है और रॉबी को उसे और उसकी फैमिली को मारने की धमकी देता है अपना मुंह बंद रखने के लिए। तो रॉबी पीटर को बुलाकर वो टेप डिलीट करने को कहता है एंड पीटर को ना चाहते हुए वो, वो टेप डिलीट करनी पड़ती है। एंड लेटर टॉमस्टोन को उस टेप एंड पीटर के कनेक्शन के बारे में पता चलता है, जिसके चलते वो पीटर पार्कर के घर जाकर पीटर की वाइफ मैरी जेन की कलाई तोड़ देता है और टेप को वापस मांगता है। और इस बात पे पीटर को बहुत गुस्सा आता है, तो वो टॉमस्टोन को बहुत बुरी तरह से धोता है क्योंकि उसने स्पाइडरमैन की लुगाई को चोट पहुंचाई थी। एंड इधर रॉबी हिम्मत निकालकर टॉमस्टोन के सब क्राइम्स का खुलासा डेली ब्यूगल के रिपोर्टर्स को हॉस्पिटल में बुलाकर कर देता है एंड फाइनली टॉमस्टोन को जेल हो जाती है। बट टॉमस्टोन के जुर्म छुपाने के लिए रॉबी पर भी क्राइम कंसीलमेंट का चार्ज लगता है एंड उसे भी जेल हो जाती है। एंड गेस what, Robbie की जेल के साथ ही टॉमस्टोन का भी सेल था। तो पहुंच जाता है टॉमस्टोन अपना बदला लेने, बट रॉबी को बचाता है वहां का एक दमदार ह्यूज प्रिजनर और वो रॉबी का फ्रेंड बन जाता है। और वो रॉबी को कहता है कि वो उसे उसके छोटे भाई की याद दिलाता है जिसका नाम है स्टुअर्ट, और वो लॉ कर रहा था और उसे अभी उसे मिले हुए पंद्रह साल हो गए। तो वो स्ट्रॉन्ग प्रिजनर रॉबी को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है ताकि वो अपना डिफेंस कर सके। एंड इसके बाद टॉमस्टोन के आदमी हैंडमेड वेपन के साथ उस स्ट्रॉन्ग प्रिजनर पर अटैक करते हैं, जिस कारण वो बहुत बुरी तरह से जख्मी हो जाता है। एंड इसी बात का फायदा उठाकर टॉमस्टोन उससे फाइट करता है एंड उसे पीट पीट कर मार डालता है। और रॉबी को पीटर को कॉल करके कहता है कि वो स्पाइडरमैन को जेल में बुलाए। एंड जब स्पाइडरमैन आता है तो टॉमस्टोन उससे फाइट करता है एंड बड़ी ही चालाकी से वो स्पाइडरमैन को बेहोशी का इंजेक्शन दे देता है। और इसके बाद स्पाइडरमैन मदहोश I mean बेहोश हो जाता है और स्पाइडरमैन को एक ह्यूमन शील्ड बनाकर जेल ब्रेक करता है, जहां पर टॉमस्टोन के आदमी दो हेलीकॉप्टर लेकर उसका वेट कर रहे थे। एंड इसी के दौरान स्पाइडरमैन होश में आ जाता है तो टॉमस्टोन इमीडिएटली रॉबी को अपना होस्टेज बनाकर हेलीकॉप्टर में बैठकर निकल पड़ता है, जहां स्पाइडरमैन उसका पीछा करता है और टॉमस्टोन उसे गिराने की कोशिश, बट इस बार रॉबी पीछे नहीं हटता और वो टॉमस्टोन को लेकर हेलीकॉप्टर से जंप कर देता है। बट लकीली रॉबी सर्वाइव कर जाता है, जहां पे एक फार्मर फैमिली उसका ख्याल रखती है। बट इसी दौरान टॉमस्टोन रॉबी को ढूंढकर उस पर अटैक कर देता है, बट इस बार अगेन रॉबी भागता नहीं है और टॉमस्टोन को एक जोरदार पंच मारता है और एक क्रोबार लेकर वो टॉमस्टोन की छाती में गड़ देता है और फिर घायल होकर टॉमस्टोन वहां से चला जाता है। एंड इसके बाद रॉबी अपनी फैमिली को अपनी लोकेशन रिवील करता है एंड उसी के साथ पुलिस को भी, जो कि उसे अरेस्ट कर ले जाती है। एंड फिर रॉबी को जेल से हमेशा के लिए फ्री करवाता है एक स्टुअर्ट नाम का वकील, जो कि उसी स्ट्रॉन्ग प्रिजनर का भाई था जिसके बारे में उसने रॉबी को जेल में बताया था। एंड इधर टॉमस्टोन हैमरहेड के साथ मिलकर ऑस्को कंपनी में से एक लीथल गैस चुराना चाहता था, जिसे वो एक न्यू ड्रग बनाने के लिए यूज करना चाहता है, जिसके चलते वो बुरे काम छोड़ चुके एक विलन द मॉल्टन मैन से मिलता है और उसे जान की धमकी देकर उससे अपना काम करवाता है। तो घबराया हुआ मॉल्टन मैन स्पाइडरमैन से मिलता है और उससे हेल्प मांगता है एंड स्पाइडरमैन उसकी हेल्प करने के लिए तैयार हो जाता है। एंड इधर रॉबी को भी टॉमस्टोन के उस प्लान के बारे में पता चलता है, तो वो भी ऑस्कॉर्प कंपनी में पहुंच जाता है टॉमस्टोन को अरेस्ट करने के लिए, जहां पे Spiderman, Molten Man and Green Goblin की कॉस्ट्यूम पहने हुए हैरी ऑसबॉर्न तीनों टॉमस्टोन के गुंडों से लड़ रहे हैं। एंड तभी रॉबी टॉमस्टोन को गैस चैम्बर की ओर जाते हुए देखता है और उसे रंगे हाथों पकड़कर अरेस्ट करने की कोशिश करता है, बट टॉमस्टोन उस पर अटैक कर देता है, जिस कारण रॉबी से ट्रिगर दब जाता है एंड गोली लगने के कारण टॉमस्टोन पीछे की ओर गिरता है, जिस कारण वहां पर लगा हुआ बटन प्रेस हो जाता है एंड टॉमस्टोन उस गैस चैम्बर में गिर जाता है एंड वो गैस चैम्बर अंदर से लॉक हो जाता है। तो तभी हमारे तीनों हीरोज आकर उस चैम्बर को ओपन करते हैं, लेकिन वो देखते हैं कि वहां पर एक बड़ा सा होल हुआ पड़ा है और टॉमस्टोन कहीं पर भी नहीं है। तो इसके कुछ दिन के बाद टॉमस्टोन रिटर्न करता है और वो हैमरहेड के पूरे एम्पायर को टेक ओवर कर लेता है। तो इसके बाद वो अपने पुराने दोस्त रॉबी को भी घर जाकर विजिट करता है, पर उसे मारता नहीं है बल्कि thank you बोलता है, क्योंकि उसकी वजह से ही वो उस गैस चैम्बर में गिरा था एंड उस गैस चैम्बर में गिरने के बाद टॉमस्टोन की यूनिक फिजियोलॉजी की वजह से उसकी पूरी बॉडी डायमंड की तरह हार्ड हो चुकी है एंड उसे सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ मिल चुकी है, जिस कारण अब वो एक सुपर ह्यूमन बन चुका है। And there you go, इस तरह से टॉम स्टोन एक सुपर नेचुरल पावरफुल विलन बन जाता है स्पाइडरमैन का। एंड इसके बाद वो रॉबी को फ्री कर देता है सभी डेप्ट से और कहता है कि अब से तुम्हें मुझसे घबराने की जरूरत नहीं है। एंड इसके बाद वो स्पाइडरमैन का आइकॉनिक विलन बन जाता है एंड क्राइम्स की दुनिया में अपने सफर को जारी रखता है। तो ये थी origin story of Tombstone. I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आए तो लाइक करना और नए है तो सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं ऐसी ही ओरिजिन स्टोरीज हर रोज लाता रहता हूँ। और अगर आप अपने किसी फेवरेट कैरेक्टर की ओरिजिन स्टोरी जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट जरूर करना कमेंट सेक्शन में, एंड मैं जल्दी जल्दी इस पर वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। And I will see you in my next one. Till then take care and good bye.